Hello everyone, तो एक बहुती amazing news है अभी Indian fans के लिए Bukesh ने ले ली है sole lead in the candidates tournament 2024 13th round के बाद में तो अभी हम लोग जैसे देख सकते हैं कि leaderboard जो है यहाँ पर Bukesh 8.5 के साथ कर रहा है lead Karuana, Nakamura और Nepo बिल्कुल पीछे है 8 points के साथ तो अभी जो chances बने हैं वो सिफ इन चार लोगों के लिए बने हुए है बाकी सब के लिए chances बिल्कुल 0 हो चुके है आपको पहले बता देता हूँ कि round 14 में किसका किसका pairings होने वाला है तो Gukesh और Nakamura का pairing है अभी एक simple चीज हम पो याद रखनी है गुकेश को draw करना ही पड़ेगा अभी के लिए तो इसलिए Gukesh को draw करना must है और एक चीज हम लोग देख सकते हैं कि जैसे round 14 है अगर Gukesh यहाँ lost कर जाता है तो obviously Nakamura will win तो अगर Gukesh यहाँ draw भी कर ले तो tie break के तरफ चला जाएगा और हम लोग देखते हैं match-ups प्रगनन्दा अबासो और विधित और लिवेजा यह दोनों match-ups अभी relevant नहीं है अभी relevant match-ups है Gukesh और Nakamura, Nepo and Karuana अब देखो यहाँ पर चीज कैसी है मान लेते है Gukesh और Nakamura का draw हो गया Gukesh Nakamura के draw के बाद Nakamura के chance हो जाते, cut, 0 क्योंकि draw हो जाएगा Nakamura के 8.5 points, Gukesh के 9 points, Gukesh लीड कर जाएगा नेपो और Karuana, इन दोनों में से अगर कोई player win कर गया किसी भी एक player ने win कर दिया तो उसका और Gukesh का tie break हो जाएगा और अगर draw हो गया मान लो नेपो और Karuana के बीच तो फिर Gukesh के draw के बाद, simply Gukesh will win the candidates और हमको देखने मिलेगा एक new challenger for the candidates, sorry, for the world championship तो अभी मैं तो बस यह चाहता हो, कि अगर win ना भी सही, तो black players के साथ Gukesh draw कर ले Gukesh कभी शायद वो mindset रह सकता है, but, but, हमको यह नहीं भूलना है कि Nakamura continuous wins करते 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 आ रहा है, continuously, और अभी तो Nakamura के पास white pieces भी है तो Nakamura ने अगर strike किया, तो फिर तो गया, मतलब आप फिर समझ लो कि Nakamura के win के बाद तो फिर कुछ रहेगा इन मानलो, Nakamura ने किया win, तो Nakamura के हो जाएंगे 9 points, Gukesh के 8 and half ही रह जाएंगे, तो Nakamura definitely tie breaks में confirm हो जाएगा तो Karuana और Nepo का अगर draw हो गया, तो Nakamura win the candidates, और अगर दोनों में से किसी ने win किया, तो मानलेते है, Karuana ने win किया, या Nepo ने win किया तो Nepo and Nakamura, इनका रहेगा tie breaks, तो अभी बहुती 14th round interesting होने वाल है, बहुती pressurized situation है, बट मैं आपको बताओ, मेरा personal analysis, मेरा personal analysis बोलता है, यहाँ होगा draw, for sure, और यहाँ Nepo और Karuana all out जाने वाले है, win के लिए, और all out situations में, Karuana is little bit better, तो यहाँ draw और यहाँ पे Karuana will, ऐसे situation बने हु Mukesh और Karuana, दोनों tie breaks के तरफ चले जाएंगे, ऐसा अभी के लिए, इस point of time पे मेरे हिसाब से मुझे situation लग रहा है, ठीक है, तो एक बात 13th round का analysis हम लोग कर लेते है, quickly, कि क्या हुआ है, Nakamura और Nepo का हुआ draw, तो E4, E5 opening खेला गया है, इदर, तो यहाँ पे Nepo ने थोड़ा सा try क Nepo को तो obviously करना ही पड़ेगा, C3, D4 ideas के साथ में try किया है, बहुत ही ऐसा नहीं है कि बहुत ही new idea है, या फिर कुछ common ideas ही है, exchange of pawns, exchange of knights और exchange of bishop, हमको सब कुछ देखने मिल चुका है इदर, अभी यहाँ से देखो, bishop पीछे आ गया on C2, यहाँ पर Nakamura का इतना मुझे try दिखा नहीं, win के लिए, क्योंकि ऐसा मतलब, ऐसा situation ही कोई ऐसी बनी नहीं था, pawn push, यह checkmate threat को पूरी तरसे avoid करने के लिए, रुक ने attack किया, इस pawn पर lot of pressure है, थोड़ा सा कोशिश, लेकिन Nepo is in full control, तो ऐसा कोई problem होने वाला नहीं है, queen पर attack है, queen को move करना पड़ेगा, यहाँ उन्हो draw के mood में ही था, Nepo ने थोड़ा सा कोशिश की, बट ऐसे कोई बहुत ही अलग कोशिश नहीं की, मतलब, जो कोशिश भी की, बहुत ही, ऐसे बस try किया भी, opening में से, अगर कुछ advantageous position निकल जाए, तो करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे, तो चाहिए, एक लरीके से यह भी कह सकत किया, मतलब, definitely try तो किया है, योगा ऐसा नहीं की, जान कुछ कर नहीं किया है, but draw करना चाहिए था प्रग्नन्दा, यहां हमको वापस Sicilian देखने मिला करूआना की तरफ से, और करूआना ने Sicilian बहुत खेला है, इस candidates में, तो 9D7, 9D2, G5, तो प्रग्नन्दा ने वही अपना क्या कहते है, candidates के according, normal way में खेला है, आप समझ सकते हो कि candidates में प्रग्नन्दा किस तरह से खेल रहा है, इस बारे में मैंने बात भी की है, बार-बार, कि प्रग्नन्दा is not playing in his own style, वो कुछ तो नया करने की कोशिश कर रहा है, हर game जो हमको प्रग्नन्दा का देखने मिल रहा है वो किसी ना किसी वे में interesting है, अब ये दो pawns ना बहुत अच्छे से attack कर रहा है, knight का अच्छे से center में setup हो चुका है, तो इस वज़ा से यहाँ पर बहुत से problems face करने पड़े, exchange भी loss हो गया प्रग्नन्दा का, और बहुत ही अच्छा attack हमको देखने मिला है करुआ ना पर, generally बात black ने किया, long castle, ओके, ये एक बहुती rarest of the rarest situation है, बहुती rare situation है, ऐसा होता नहीं है, black तो short castle ही करता है, और white ने short castle किया है, white तो short castle बहुत से variations में करता भी है, तो इतना rare नहीं कह सकते, but black doing long castle, और देखो उसने करुआना ने अपने king को बराबर से छुपा कर रख लिया है यहां से बहुत pressure put करने की कोशिश की है, बिलकुल all out attack किया है, करुआना ने इस game में, और यही तो एक बात है न, कि वो all out attack कर रहा है, तो इसलिए तो अभी डर है, गुकेश को draw करना ही पड़ेगा, किसी भी way में, draw नहीं किया, तो he is out, ठीक है, for sure he is out, तो draw नहीं करेगा, नका मुरविन हो जाएगा, जैसे मैंने आपको बता है, यहां पर थोड़ा सा situation consolidate हो गया था, प्रगननदा के favor में, but problem यही है न, कि उसके पास एक rook है for a knight, तो इस वज़े से situation फिर भी control में करवाना कहीं रहती है, winning chance तो नहीं थे प्रगननदा के पास definitely, बस उसको survive करने की को कोशिश की है, ऐसी बात नहीं है कि कोशिश ही नहीं की है, बट ठीक है, अब जिस तरीके से हुआ नहीं भी हो पाया, bishop तो b2 आया, pawn push आया, bishop गया पीछे, अब देखो यहां से situation पूरी की पूरी गई है करवाना के favor में, bishop a1, यह कोई अच्छा स्कों है, लगता नहीं है bishop के अंदर आ गए, problem यह हुआ कि यह bishop एक तरफ फसके रह गया, pawn push यह भी piece का loss हो चुका है अभी, अभी आप क्या ही करोगे, मतलब आप as such देखोगे तो कुछ बचा ही नहीं है, क्योंकि यह pawn भी पूरी तरह के से आगे आ रहा है, तो फिर अब यह ऐसे situation में win, या फिर even draw के ल यह आप मार दोगे, वो मार देगा, बिशब यहां के pawn मारेगा, और यह हो गया pawn, त्रमोट, ओके, तो इस वज़ए से यहां पर किया है, प्रग्ननदा ने resign, try किया है, बट इतना कुछ ने, नीजत और विधित ने तो ज्यादा कुछ किया नहीं है, draw हुआ है, पेटर आफ पोइंट का आपको candidates tournament में, एक चीज़ को याद रको, और every half point you gain, you get $3,500, तो आप win करते हो तो $7,000, और for a draw, you get $3,500, तो उन दोनों ने वही चीज़ की है, कि चलो साढ़े तीन, साढ़े तीन ले लेते है, थोड़ा सा यहां पर विधित ने कोशिश की है, बिल्कुल, अप बहुती कुछ strong attack किया है, normal attack है, जो इस situation में आ जाता है, और king और knight का यहां पर repetition हुआ है बार बार, और इस तरीके से यह game हुआ है, draw, और यहां पर जो एक important matchup है, गुकेश ने हराया है, अलीरेजा को, बहुती important matchup, और इसी के साढ़ गुकेश ने lead किया था, तो वो देखन बहुती important है कि किस तरीके से हराया है, और यह चीज की मैंने बात भी की है, बहुत बात, कि अलीरेजा जो level का player है, और जिस तरीके का उसका candidates में performance है, बहुती बिल्कुल opposite है, यह second time हुआ है, पहले candidates में भी same चीज हमको देखने मिली थी कि अलीरेजा का performance candidates wise अच्छा नहीं हो होता है, ठीक है, तो यहाँ पर वही चीज का गुकेश ने थोड़ा सा फाइदा उठा लिया, exchange of pawns हुआ, और उसके win के साथ बाकी लोगों पर बहुत pressure आ चुक है, तो यही तो एक बात होती है, pressure में mistake करने के chances लोगों के बहुत हाय है, किसी के भी, okay, bishop e3 आया, pawn to a3, pawn c4 push, pawn to g3, अभी तक के तो सारा situation हमको normally लग रहा है, pawn chains है, यहाँ पर भी सब कुछ normal है, exchanges हमको बार-बार देखने मिल रहा है, लेकिन कहां से game पलटा, यह देखने वाली बात है, f4, dangerous move, knight गया f6 पर, rook पर attack करने के लिए, rook आ गया पीछे, अभी knight to e3, exchange of pawns हुआ, बहुत ही अब पता था कि Gukesh win के लिए जा रहा है, तो इतने आसानी से तो वो भी win चुराने देगा नहीं, थोड़ा सा draw की कोशिश की थी, लेकिन Gukesh ने बोला नहीं, इस situation में draw था, बट Gukesh ने बोला नहीं, मुझे तो win के लिए जाना ही है, और यह थोड़ा सा नया रूप देखने मिल है Gukesh का, तो इस Gukesh खेल रहा था full on solid, और solid खेलते खेलते उसने aggressive nature adapt किया है इस tournament में, जो एक बहुत ही अच्छी बात होती है, आप जितने flexible हो अपने ideas को लेकर उतनी अच्छी चीज रहती है, queen g6, अब यहाँ पर हुआ queens का exchange, rook गया on the d6, rook takes pawn, ठीक है, एक pawn अभी मिल चुक है बहुत ही dangerous passers, अब यह passers से आप कैसे fight करोगे अली रेजा, नहीं कर सकते न, ठीक है, वापस repetition की कोशिश की अली रेजा नहीं, बट अली रेजा गुकेश वाज लाइक नहीं, यह तो मेरा game है, और इसको तो मैं जीत कर ही जाने वाला हूँ, कुछ भी कर लो, अब यह pawns queen होने ही वाले, इसको मार कर भी कोई फाइदा होने वाला नहीं है, finally अली रेजा नहीं किया, time wise भी आप देखोगे, तो less than a minute है अली रेजा के पास, around a minute है गुकेश के पास, और इस amazing win के साथ, गुकेश ने अपना lead, soul lead पा लिया है, इस tournament में, finally, women's candidates में आप देखोगे, तो board बहुती clear है, 10 ने soul lead 8 and half के साथ है, किसी के पास अगर chance है, tie breaks में जाने का, तो वो बस league के पास है, और किसी के पास में नहीं है, गोरेट्स किना, हमपी, न कैटरेना, वैशाली, सब लोग, सब लोग बाहर हो चुके है, ठीक है, ली के पास में chance है, लेकिन यही तो हमको advantage यह है, कि एनना मुझे चुक के साथ में match है, तो और आप एनना मुझे चुक का इसमें performance देखोगे, तो it was not good, ठीक है, as per the level of player, she is, इतना अच्छा नहीं है, तो 10 को यहाँ पर draw करने में कोई difficulty नहीं होगे, 10 को बस draw लेना है, और candidates हो गया, उसके लिए win, और हमको second time, मतलब Tanya Ali में से ही कोई जीतने वाला है, and the women's world champion is also from China, तो वापस कोई ना कोई Chinese ही है, जो हमको women's के section में world championship देखने वाले है, अभी men's case में कुछ भी हो सकता है, Chinese is already at a world championship level, वो world championship पर है, डिंग लिरन, अब उनको कोई Indian हराता है, कोई American हराता है, या Nepal की तरह कोई है, जिसने, like he's a Russian but वो अभी खेल रहा है, from the, like the feeding, ठीक है, ऐसा कोई खुद का कोई country ये नहीं रखा है, आप देख सकते हो, नेपो के आगे जो symbol है, वो इसका ये है, अच्छा अभी उसने चेंज कर लिया, Russian Federation का symbol adapt कर लिया, क्योंकि बीच में ऐसा कुछ तो हुआ था, कि छोड़ दिया था, फिर वापस आया था, क्योंकि रशिया पर ban वगेरा लगे था, तो women's candidates में भी अभी तो इतना कुछ interesting, एक बहुती interesting चीज जो हमको देखने मिली थी, कि वैशा ली ने ली को हरा दिया था, ठीक है, वैशा ली ने हरा दिया था, ली को, तो उस वाज़ा से ली के जो chances है, वो वीडियो में, प्लीज वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, फाइनल अपडेट, आफ्टर राउंड नॉम्बर 14 मैं आपके लिए लेकर रहूंगा, और तब तक आप कमेंट करो, कि आपको क्या लगता है, कि कौन जीतेगा, फीडे, candidates 2024, see you in the next वीडिय बाइ